रानी लक्ष्मीबाई का जन्म 19 नवंबर 1828 को वाराणसी के एक मराठी ब्राह्मण परिवार में हुआ था। उनका बचपन का नाम मणिकर्णिका तांबे था, लेकिन लोग उन्हें प्यार से मनु बुलाते थे। उनके पिता मोरोपंत तांबे बिठूर के पेशवा के दरबार में काम करते थे और उनकी माता भागीरथी बाई धार्मिक प्रवृत्ति की महिला थीं। बाल्यावस्था में ही लक्ष्मीबाई ने घुड़सवारी, तलवारबाजी और तीरंदाजी में निपुणता हासिल कर ली थी। 1842 में उनका विवाह झांसी के राजा गंगाधर राव के साथ हुआ और वे झांसी की रानी बनी। विवाह के बाद उनका नाम लक्ष्मीबाई रखा गया। अठारह सौ इक्यावन में उन्हें एक पुत्र रत्न की प्राप्ति हुई, लेकिन दुर्भाग्यवश वह कुछ महीनों बाद ही चल बसा। इसके बाद राजा गंगाधर राव ने एक पुत्र को गोद लिया, जिसका नाम दामोदर राव रखा गया। अठारह सौ तिरपन में राजा गंगाधर राव की मृत्यु के बाद अंग्रेजों ने झांसी को हड़पने की नीति अपनाई। लॉर्ड डलहौजी की हड़प नीति के तहत अंग्रेजों ने दामोदर राव को उत्तराधिकारी मानने से इनकार कर दिया और झांसी पर कब्जा करने की कोशिश की। रानी लक्ष्मीबाई ने इसे स्वीकार नहीं किया और अंग्रेजों के खिलाफ युद्ध की तैयारी शुरू कर दी। अठारह सौ सत्तावन का स्वतंत्रता संग्राम भारतीय इतिहास का एक महत्वपूर्ण अध्याय है और इसमें रानी लक्ष्मीबाई का योगदान अविस्मरणीय है। अठारह सौ सत्तावन में जब भारत के विभिन्न हिस्सों में अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह शुरू हुआ, तब रानी लक्ष्मीबाई ने झांसी के किले की रक्षा के लिए अपनी सेना का नेतृत्व किया। उन्होंने न केवल पुरुष सैनिकों को प्रशिक्षित किया, बल्कि महिला सैनिकों की भी एक टोली बनाई। अंग्रेजों के साथ हुए भीषण युद्ध में रानी लक्ष्मीबाई ने अदम्य साहस और वीरता का परिचय दिया। उन्होंने अपनी मातृभूमि की रक्षा के लिए कई महत्वपूर्ण युद्ध लड़े। 18 जून अठारह सौ अट्ठावन को ग्वालियर के पास कोटा की सराय में अंग्रेजों के साथ हुए संघर्ष में वे वीरगति को प्राप्त हुई। उनकी वीरता और संघर्ष की कहानियां आज भी लोगों के दिलों में जीवित हैं। रानी लक्ष्मीबाई का जीवन संघर्ष, साहस और देशभक्ति का प्रतीक है। उनकी वीरता की कहानियां आज भी हम सभी को प्रेरित करती हैं और वे हमारे राष्ट्र के इतिहास में हमेशा अमर रहेंगी। वे नारी शक्ति की अद्वितीय उदाहरण हैं और उनका जीवन हमें ये सिखाता है कि अपने अधिकारों और स्वाभिमान की रक्षा के लिए किसी भी चुनौती का सामना करना चाहिए। रानी लक्ष्मीबाई ने अपने जीवन में ये साबित कर दिया कि महिलाओं में भी अद्वितीय साहस और नेतृत्व क्षमता होती है। उनका नाम भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के महानायकों में गर्व के साथ लिया जाता है। उनकी स्मृति में कई कविताएं, गाने और साहित्यिक कृतियां रची गई हैं, जो उनकी वीरता और बलिदान को सजीव बनाए रखती हैं।